हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे HTML में लिस्ट क्या होती है। HTML में लिस्ट के तीन प्रकार होते हैं, unordered list, ordered list, definition list. इन तीनों को हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इसकी डेफिनेशन जानते हैं। HTML डॉक्यूमेंट में इम्पोर्टेंट टेक्स्ट को पॉइंट में शो करवाने के लिए लिस्ट का उपयोग किया जाता है। लिस्ट डिफाइन करने के लिए लिस्ट एलिमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। HTML list document structure को बनाए रखती है और महत्वपूर्ण सूचना को पॉइंट्स में डिस्प्ले करने में मदद करती है, जिससे हमारा कंटेंट अर्थपूर्ण और पठनीय नजर आता है। तो ये इसकी डेफिनेशन है। इसके बाद है HTML list बनाने के लिए यूज़ होने वाले एलिमेंट के नाम और उपयोग। तो इसको यहाँ पे हम जानते हैं। तो सबसे पहला है UL element. UL element का पूरा नाम Unordered List होता है। Unordered List एलिमेंट द्वारा बुलेट लिस्ट या Unordered List बनाई जाती है। अगर हम लिस्ट में सर्कल, स्क्वायर या डिस्क शो करना चाहते हैं तो हम UL एलिमेंट का उपयोग करेंगे। इसके बाद है OL element. OL element का पूरा नाम Ordered List होता है। Ordered List एलिमेंट द्वारा नंबर या Ordered List बनाई जाती है। तो नंबर कौन से होते हैं, जैसे वन टू थ्री फोर ये नंबर है। इसके बाद अपर केस लेटर जैसे ए बी सी डी ये लिखा जाता है। लोअर केस लेटर जैसे A B C D small में ये लिखा जाता है। तो जब ये लिखना हो तो हम Ordered List का उपयोग करते हैं। इसके बाद है L I element. L I element का पूरा नाम लिस्ट आइटम होता है। लिस्ट आइटम एलिमेंट द्वारा एक लिस्ट में लिखे जाने वाले डेटा को डिफाइन किया जाता है। इसके बाद है D L element. D L element का पूरा नाम Definition List होता है। Definition List द्वारा Definition List को डिफाइन किया जाता है। तो इसमें लिस्ट को अगर हम डिफाइन करना चाहते हैं तो हम डी एल एलिमेंट का उपयोग करेंगे। इसके बाद है D T element. D T element का पूरा नाम डेफिनेशन टर्म होता है। डेफिनेशन टर्म एलिमेंट द्वारा डेफिनेशन टर्म को डिफाइन किया जाता है। तो अगर हम डेफिनेशन टर्म को डिफाइन करना चाहते हैं तो हम डी टी एलिमेंट का उपयोग करेंगे। इसके बाद है D D element. D D element का पूरा नाम डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन होता है। डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन एलिमेंट द्वारा डेफिनेशन टर्म के डिस्क्रिप्शन को डिफाइन किया जाता है। तो जो डेफिनेशन टर्म का डिस्क्रिप्शन होता है उसको डिफाइन करने के लिए डी डी एलिमेंट का उपयोग किया जाता है। तो ये HTML list में यूज़ होने वाले एलिमेंट है। तो इन सभी एलिमेंट का हम नोटपैड में प्रैक्टिकल करेंगे। इसके बाद ये एक प्रोग्राम है, create a web page to display list in HTML। तो एक लिस्ट हमने यहाँ पे क्रिएट करनी है जिसमें कि Ordered List भी हो, Unordered List भी हो और Definition List भी हो। तो इन तीनों को नोटपैड में हम करेंगे। ये हमने यहाँ पे नोटपैड को ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने लिखा हुआ है HTML, उसके बाद यहाँ पे हेड, इसके बाद यहाँ पे टाइटल टैग, इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है लिस्ट और यहाँ पे टाइटल टैग को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग यहाँ पे शुरू किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे बोल्ड कमांड यूज़ की हुई है। इसके बाद यहाँ पे हेडिंग एच वन का यूज़ किया हुआ है और यहाँ पे हमने लिखा हुआ है Unordered List. तो पहले क्या करेंगे हम यहाँ पे Unordered List यहाँ पे बताएंगे। तो Unordered List जो बाय डिफ़ॉल्ट आएगी वो डिस्क आएगी। ये जितना भी नीचे आ रहा है ये डिस्क में दिखाई देगा। इसके बाद ये एच वन को बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे यू एल एलिमेंट का यूज़ किया हुआ है। यू एल का मतलब होता है Unordered List. इसके बाद है एल आई। एल आई का मतलब होता है लिस्ट आइटम। तो लिस्ट आइटम कौन सी आनी चाहिए? पहली आनी चाहिए एप्पल, इसके बाद यहाँ पे एल आई, दूसरी आनी चाहिए ऑरेंज, तीसरा लिखा हुआ है एल आई, यहाँ पे आना चाहिए बनाना। इसके बाद यू एल को बंद किया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे करेंगे एच वन हेडिंग को स्टार्ट किया हुआ है और यहाँ पे लिखेंगे Order List. तो यहाँ पे अब हम Order List को करेंगे। इसके बाद एच वन को बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है ओ एल। ओ एल का मतलब होता है Order List. तो Order List में यहाँ पे देखो एल I list item हमने लिखी हुई है apple, L I list item लिखी हुई है orange, L I list item लिखी हुई है बनाना। तो जो Order List होती है बाय डिफ़ॉल्ट वन टू थ्री होती है। इसके बाद आ गया है Definition list. तो यहाँ पे हम एच वन का यूज़ करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे Definition list. इसके बाद एच वन को बंद किया। इसके बाद Definition list जो होती है डी एल होती है। इसके बाद है डी टी। डी टी का मतलब है डेफिनेशन टर्म। तो डेफिनेशन टर्म जो आएगी वो एप्पल आएगी। यहाँ पे एप्पल लिखा हुआ है और यहाँ पे एप्पल के बारे में यहाँ पे डी डी में बताया हुआ है an apple is good for health. D T लिया हुआ है सेकंड ऑरेंज। तो यहाँ पे डी डी इसकी जो डेफिनेशन डिस्क्रिप्शन है वो है orange is very good for health. ये ऑरेंज के बारे में डी डी आ गई। इसके बाद यहाँ पे डी एल को बंद किया, बोल्ड को बंद किया, बॉडी टैग को बंद किया और इसके बाद एच टी एम एल टैग को बंद किया। इसके बाद यहाँ पे इसकी आउटपुट देखेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे फाइल टैब पे जाएंगे। इसके बाद सेव एज पे जाएंगे। तो सेव कहाँ पे करेंगे? डेस्कटॉप पे करेंगे इसको और यहाँ पे फाइल नेम देंगे बी एन, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद डॉट एच टी एम एल ये एक्सटेंशन लगा दी। इसके बाद इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये बी एन नाम की फाइल आ जाएगी। यहाँ पे इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे Unordered List ये यहाँ पे आ गई। ये देखो ये Unordered List है, ये Ordered List है, ये यहाँ पे आ गई, ये Definition list है, ये यहाँ पे आ गई। तो ये देखो सबसे पहले हमने यहाँ पे Unordered List यहाँ पे यूज़ की हुई है। इसके बाद यहाँ पे ये देखो लिस्ट आइटम में हमने क्या क्या लिखा हुआ है, एप्पल, ऑरेंज, बनाना। तो Unordered List बाय डिफ़ॉल्ट जो होती है ये डिस्क होती है। ये देखो ये डिस्क सिंबल यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ पे हमने क्या क्या लिखा हुआ है, ये देखो एप्पल, तो ये फर्स्ट में एप्पल आ गया लिस्ट आइटम में। सेकंड लिस्ट आइटम में हमने लिखा हुआ ऑरेंज, तो यहाँ पे ऑरेंज आ गया। थर्ड लिस्ट आइटम में हमने लिखा हुआ है बनाना, यहाँ पे बनाना आ गया। तो ये जो हुई ये Unordered List हुई। इसके बाद ये देखो Order List बाय डिफ़ॉल्ट जो होती है वन टू थ्री होती है। तो यहाँ पे एल आई लिस्ट आइटम में हमने पहले पे लिखा हुआ है एप्पल, तो ये देखो यहाँ पे वन और यहाँ पे लिखा हुआ है एप्पल। लिस्ट आइटम सेकंड लिखा हुआ है, ये देखो ऑरेंज, तो यहाँ पे टू आ गया और यहाँ पे ऑरेंज आ गया। थर्ड पे लिखा हुआ है ये देखो बनाना, लिस्ट आइटम बनाना है, यहाँ पे तीन नंबर आ गया और यहाँ पे बनाना आ गया। तो ये Order List है। इसके बाद ये देखो यहाँ पे Definition List लिखी हुई है, तो ये Definition List आ गई। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है डी टी, डी टी में लिखा हुआ है एप्पल, तो एप्पल कहाँ पे है, ये देखो एप्पल यहाँ पे दिया गया है, आगे दिया गया है, और एप्पल के बारे में ये नीचे बताया गया है। तो डी डी में एप्पल के बारे में बताया गया है an apple is good for health. तो ये देखो ये डी डी में जो हमने लिखा हुआ है ये आगे आएगा, ये देखो एप्पल के थोड़ा आगे आएगा, तो ये डी डी है, an apple is good for health. इसके बाद सेकंड हमने लिया हुआ है डी टी में लिया हुआ है ऑरेंज, तो ऑरेंज देखो ये आगे आया हुआ है। इसके बाद डी डी में हमने लिखा हुआ है orange is very good for health, तो ये ऑरेंज के बारे में ये नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पे Definition List बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Unordered List, Ordered List और Definition List के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।